Hello students and welcome to the studio members. आज हमारे पास दो स्टॉक्स मेरी वॉच लिस्ट में थे। हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में भी मॉर्निंग में इनके सभी लेवल्स शेयर कर दिए थे एंड शॉर्ट सेलिंग करनी, जिस लेवल से सेल करना तो उन लेवल्स के साथ में मार्किंग करके हमने शेयर कर दिया था। पहला था हमारे पास अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट को हमको हमारे लेवल के नीचे शॉर्ट करना था, बट पूरे दिन इसने कोई मूवमेंट ही नहीं दिखाई है, पूरी मार्केट साइड पे पड़ी रही। आपने देखा ही होगा कि कोई बड़ा मूव नहीं आया। अब हालांकि अगर ये ऊपर जाता तो फिर निकल जाता, हमें इसके अंदर बाई तो करना नहीं था, सिर्फ और सिर्फ हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग ही खोज रहे थे। तो शॉर्ट सेलिंग हमें मिली नहीं, लास्ट के मूवमेंट में मिली तो उसमें तो ट्रेड बनता ही नहीं है। दूसरा जो हमारा स्टॉक था बीपीसीएल। बीपीसीएल के अंदर भी हमको हमारे लेवल के नीचे ही शॉर्ट करना था, बट इसके अंदर भी किसी तरह का कोई कंफर्मेशन हमको नहीं मिला। इस रेंज के नीचे हमें शॉर्ट करना था, बट पूरे दिन मार्केट हमारी ऐसी ही साइड में रही। सो दो स्टॉक थे, दोनों ही स्टॉक्स के अंदर हमको हमारी एंट्री नहीं मिली। आज किसी भी तरह का देखिए, जैसे ऑर्डर बुक है, ऑर्डर बुक में भी आज कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं है और ना ही पोजीशन बुक में एक भी रुपए का कोई प्रॉफिट है। सो कोई ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ ही नहीं। सिंपल वे में आज हम आपको चार मेजर प्राइस स्ट्रक्चर्स बताएंगे जिसके थ्रू आप ट्रेड को आसान कर पाओगे। उसको देखो, समझो। पब्लिक टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। आपकी स्टॉक सिलेक्शन की प्रॉब्लम है, सॉल्व हो जाएगी। किस स्टॉक को किस लेवल से देखना है, हम लेवल ड्रॉ करके देंगे। आप nifty के जो लेवल्स हैं वो हम मार्किंग करके आपको दे देंगे। तो जितनी हेल्प हो सकती है live मार्केट में हम अपने टेलीग्राम चैनल के थ्रू पहुंचाते रहते हैं। बट एक पब्लिक टेलीग्राम चैनल है हमारा और एक प्राइवेट टेलीग्राम चैनल जो सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने आज के कॉन्सेप्ट की तरफ, because trade execute तो हुआ नहीं, तो ट्रेड के ऊपर तो डिस्कशन ही नहीं है, तो सीधे कॉन्सेप्ट के ऊपर हम लोग जंप करते हैं। चार सबसे बेसिक प्राइस एक्शंस के सिग्नल्स हैं, 1 2 3 4, ये चार मेथड्स हम आपको बताएंगे, जिसमें सबसे पहला होगा compressed breakout, second trap breakout, third trap breakout success. जब trap breakout as a success formation तुमको मिलती है, अभी आगे चल करके हम लोग देखेंगे। फोर्थ एंड लास्ट आता है टू हाई बिकम सेल। अभी इन चारों ही कॉन्सेप्ट्स को हम लोग एक एक करके बहुत क्लियर बारीकी के साथ समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करना नहीं करना आपके ऊपर है, बट इतना ज़रूर है कि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, एक एक चीज़ को समझाना, उसकी पूरी स्क्रिप्ट तैयार करना, और कोई भी पॉइंट अगर हम आपका 5 या 10 मिनट भी ले रहे हैं तो वो आपका वेस्ट ना जाए, ये समझ के ही हम कोई भी अपना एक स्टेप उठाते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है, कुछ सीखते हो तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। शुरुआत करते हैं कंप्रेस्ड ब्रेकआउट से। क्या है कि प्राइस अगर आपका अप ट्रेंड में जा रहा है तो ये अप ट्रेंड में कंटिन्यू रहेगा। इसका अगर वाइस वर्सा कर देते हैं, प्राइस अगर डाउन ट्रेंड में है तो डाउन ट्रेंड में कंटिन्यू रहेगा। एक मूव दिखा देने के बाद में प्राइस कंप्रेस हो जाता है, एक जगह पर जाकर के ये रुक सा जाता है। इस तरह के प्राइस एक्शंस बहुत कॉमन है, आपको हर स्टॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। एक मूवमेंट के बाद में प्राइस कंसोलिडेशन के फेज में रुकता ही रुकता है। उसी जगह पर हम लोग कंप्रेशन ब्रेकआउट का यूज़ कर सकते हैं। किस तरह से कि जैसे प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर रहा है, या फिर यहाँ से जस्ट इसका अपोजिट देख लें कि प्राइस अगर आपका अप ट्रेंड में जा रहा है तो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि प्राइस का जो बेसिक स्ट्रक्चर है अप साइड की तरफ है या डाउन साइड की तरफ है। अगर प्राइस का स्ट्रक्चर आपको अप साइड की तरफ दिख रहा है, बेसिक ट्रेंड आपको अप ट्रेंड लग रहा है, तो कंप्रेशन को बनने दो यहाँ पर। अगर प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है तो उसमें कोशिश यही करना कि कंप्रेस हो जाने के बाद में, कंप्रेशन का मतलब समझ रहे हैं ना कि प्राइस ने एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया, वो इस जगह पर कहीं रिजेक्ट हो रहा है, हो रहा है। और डाउन साइड की तरफ भी अगर ये निकल रहा है तो निकल जाना तो, क्योंकि उससे हमें कोई मतलब है नहीं। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया प्राइस का। फिर से इसको समझिए कि प्राइस आपका अप ट्रेंड में है, सेकेंड फेज में आकर के प्राइस आपका एक जोन के अंदर रुक सा गया, यहाँ पर ये फंस गया है सेकेंड डे में। और थर्ड डे क्या होता है, या मे भी हो सकता है सेम डे यानी सेकेंड डे में ही आपको ये ब्रेकआउट्स दिखा दे, लेकिन ब्रेकआउट्स ये क्लियर होनी चाहिए कि आपको किस रेंज के ब्रेकआउट्स चाहिए, और ब्रेकआउट हमें चाहिए तो सिर्फ अप साइड की तरफ। दो चीज़ें क्लियर ना, किस जगह से कंप्रेशन के ब्रेकआउट हमें चाहिए। ये जो सेकंड जोन आपका बन रहा है इसके ऊपर प्राइस जब हमारा इस लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ निकलेगा तभी हम यहाँ से अपना कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। दूसरा दिशा निर्धारित है, अगर प्राइस का बेसिक ट्रेंड अप साइड की तरफ है और प्राइस हमारा एक जोन के अंदर रुका हुआ है तो हम यहाँ से सिर्फ और सिर्फ अप ट्रेंड में जाएंगे। प्राइस का ब्रेकआउट हो जाने के बाद में हमें यहाँ से अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने हैं एंड then हम लोग अपना कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। ये तो बात हो गई प्राइस की। अब वॉल्यूम्स के इसमें क्या रोल प्ले होते हैं। अब देखिए एक चीज़ जिसका उदाहरण हमने शायद एक दो बार आपको पहले भी दिया है कि प्राइस जब कंटिन्यूएशन में है तो आपको वॉल्यूम्स इंक्रीजिंग वे में दिखाई पड़ेंगी, इंक्रीजिंग वे में दिखाई पड़ेंगी, इंक्रीजिंग वे में दिखाई पड़ेंगी, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होंगे। और जब प्राइस आपका कंप्रेस होना स्टार्ट करेगा एक जगह पर तो इसके अंदर एक ठहराव आपको दिखेगा कि प्राइस आपका रुक सा गया है, वॉल्यूम्स आपकी रुक सी गई एक जगह पर। अभी हम जिस एग्जांपल की बात कर रहे थे कि अगर आप किसी एक दिशा में कंटिन्यूसली रन कर रहे हो और आपको टर्न लेना है तो आप सेम स्पीड में टर्न नहीं ले सकते। आप रन करोगे, जब आपको टर्न लेना होगा तो आप धीमे से टर्न करोगे और फिर यहाँ से कंटिन्यू। सेम चीज़ प्राइस एक्शंस में भी देखी जाती है। कभी भी प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है तो आपको वॉल्यूम्स यहाँ पर ज़्यादा शो करती है मार्केट, वॉल्यूम्स हमेशा आपको मार्केट ज़्यादा शो करेगी। और जब कंप्रेस होना प्राइस स्टार्ट करता है, कंप्रेशन में क्या होता है कि यहाँ पर वॉल्यूम्स रुक सी जाती हैं और फिर से ब्रेकआउट, अगेन वॉल्यूम्स के बड़े ब्रेकआउट होंगे। इस चीज़ को नोटिस करने की कोशिश कीजिएगा। और ऐसा नहीं है कि बहुत सिंपल वे में जैसे हमने आपको बता दिया और कल से ही किसी सेकंड दूसरे ही स्टॉक में आप देख रहे हो तो आपको मिल जाएगा, नहीं, आपको ये चीज़ें फाइंड करनी होंगी, ढूंढनी होंगी, अपने लिए चार्ट्स एक दिन पहले निकाल करके रेडी करके रखने होंगे। अब इसको हम लोग चार्ट्स के ऊपर समझते हैं। सिंपल वे में प्राइस यहाँ पर हमारा एक अप ट्रेंड में है, इसको हम निकलने देंगे। सबसे पहली डिमांड तो हमारी ये है कि ये हमारे प्री डिफाइंड एरिया पर आ जाए। हो सकता है चार्ट चल चुका है और उसके बाद हम ये एरिया मार्क करें। ऐसा भी होगा कि कल जब आप कोई ट्रेड मार्क करोगे तो उसमें अगर इस तरह का कोई स्ट्रक्चर आप फाइंड कर रहे हो तो पहले ये अप ट्रेंड हो चुका हो और बाद में प्राइस आपका एक कंसोलिडेशन के एरिया में रुका है और आप वहां से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो। स्मार्ट मनी के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए तीन सिंपल कॉन्सेप्ट हमने बताए हैं। आज से करीब 9 दिन पहले वो वीडियो हमने अपलोड किया था, उसको देखे जा करके। साइडवेज जोन में जब एक मार्केट पड़ी होती है तो कैसे हम उसको ट्रेड करते हैं, बहुत अच्छी तरह से हमने वहाँ पर समझाया है। इस कॉन्सेप्ट को और उसको आप ऐड करो, आप देखो कितना अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है।
अब प्राइस आपका एक ट्रेंड में है, ये अप साइड में जा रहा है। आगे चल करके क्या होता है कि प्राइस कहीं ना कहीं रुकेगा ज़रूर, जैसे कि यहाँ पर देखे हुआ है, यहाँ पर पहुँचते ही प्राइस ने कंसोलिडेशन का जोन बना दिया। ये होता ही होता है किसी भी चार्ट में, वो अप ट्रेंड में होगा, अप ट्रेंड में जाने के बाद वो साइडवे होगा ही होगा, वो कभी भी लगातार प्राइस ऊपर या फिर नीचे नहीं गिरेगा, वो साइडवे होगा ज़रूर। होने के बाद में फिर से वो नीचे की दिशा में आएगा, इस तरह से गिर जाएगा, फिर से प्राइस एक जोन के अंदर आ जाएगा। इसी कंसोलिडेशन फेज के ऊपर एक ट्रेडर हुए थे निकोलस डारवास करके, उन्होंने जो थ्योरी बनाई उसका नाम ही डारवासवाद है। डारवास बॉक्स के नाम से उनकी स्ट्रेटजी बहुत फेमस है। सिंपल काम था उनका कि प्राइस जो उनका मानना था, देखिए सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। आप निकोलस डारवास को ले लो, आप गैन को ले लो, इनका सबका अपना अपना एक फिक्स्ड पॉइंट ऑफ व्यू था, वो ऐसे ही मार्केट को देखते। डारवास का क्या था सिंपल वे में कहना कि प्राइस ऊपर जाएगा, रुके, फिर से प्राइस ऊपर जाएगा। तो ये जो जोन होता है ना, यहाँ पर वेट करना होता है, जब प्राइस एक ट्रेंड में आएगा तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, फिर से प्राइस एक जोन में फंसेगा, इसके बाद में ये नीचे की तरफ गिरता है तो हम ट्रेड करेंगे, और अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तब हम ट्रेड करेंगे। हम बीच में इसको ट्रेड लेकर के फंसेंगे नहीं। ये इतना सिंपल एक्चुअली होता नहीं है, लेकिन अब इसको और इम्प्लीमेंट करोगे आप, और इम्प्लीमेंट करोगे, रोज़ सेम सिस्टम के थ्रू आप मार्केट को देखोगे, लास्ट में समझ में आनी ही आनी है। इस तरह से जब मार्केट आपकी जोन में रुकी हुई है, आप देखो अभी जो हमने बताया कि प्राइस को आप अप ट्रेंड में ही, अप डायरेक्शन में ही ट्रेड करोगे, तो जैसे ही प्राइस आपके अप साइड के लेवल को ब्रेक करेगा आप ट्रेड मार दोगे। देखिए ब्रेकआउट के बाद क्या हुआ है, एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के बाद में ब्रेकआउट और प्राइस सीधे अप साइड की तरफ, और आगे चल करके फिर से ये साइडवे, और साइडवे होने के बाद में फिर से इसके अंदर अप ट्रेंड या फिर डाउन ट्रेंड। अब इसमें वॉल्यूम का क्या रोल प्ले, देखिए जब प्राइस अप ट्रेंड में है तो इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, ये तो एक बहुत बड़ी स्पाइक है, अप ट्रेंड में है। साइडवे मार्केट में प्राइस के अंदर वॉल्यूम्स रुक गई हैं, और फिर जब प्राइस का ब्रेकआउट होता है फिर यहाँ पर आपकी वॉल्यूम्स आ जाती हैं। ये प्रोसेस चलता रहेगा, प्राइस एक स्पीड में रुकेगा, वॉल्यूम्स कम होगी, फिर से ब्रेकआउट होगा, फिर से वॉल्यूम्स के अंदर आएंगे और प्राइस अपसाइड में निकल जाएगा। सेम प्रोसेस आपका हर स्टॉक रिपीट करता है। सेकंड आता है ट्रैप्ड ब्रेकआउट। ट्रैप्ड ब्रेकआउट में एक्चुअली प्राइस एक ट्रेंड में है। अभी जैसे हम लोगों ने कंप्रेस्ड में देखा था ना कि जिस दिशा में प्राइस हमारा ट्रेंड कर रहा है हम उसी दिशा में ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, उसमें कंप्रेशन का एक यूज करते हैं। लाइक एक इस जगह पर आकर के प्राइस आपका कंप्रेस्ड हो गया और हम सेम दिशा में, मतलब कि प्राइस अगर हमारा डाउन ट्रेंड में है तो हम इसको डाउन ट्रेंड में ही ट्रेड करते हैं। मतलब कि प्राइस हमारा डाउन ट्रेंड में है तो फिर हम इसको डाउन ट्रेंड में ही ट्रेड करेंगे। ट्रैप्ड में एक्चुअली होता क्या है कि प्राइस एक डाउन ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में होने के बाद में प्राइस ने अपना एक रेजिस्टेंस डिफाइन किया। रेजिस्टेंस डिफाइन करने के बाद में हमें मार्केट ये दिखाने की कोशिश करती है कि ये वाले रेजिस्टेंस मार्केट ब्रेक कर, और लास्ट में प्राइस यहाँ से ब्रेकआउट हो जाता है। ब्रेकआउट होने के बाद में यहाँ से हम लोग ये सोच करके ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं कि यहाँ से प्राइस हमारा निकल चुका है, बट अगेन ये ब्रेकआउट एक तरह के ट्रैप में कन्वर्ट होकर के और अपने सेम डाउन ट्रेंड को रीस्टार्ट करके प्राइस फिर से उसी ट्रेंड में गिरने लगता है। ये तो एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया। अब इस तरह के ट्रैप से हम लोग बच कैसे सकते हैं? एक चीज़ याद रखिएगा, trade with the trend. Trend हमारा डाउन साइड की तरफ है, अब इसको बना लेने दीजिए, इसको जितने भी रेजिस्टेंस बनाने हैं। आप याद रखो कि अप साइड में हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। हाँ, कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, अगर यहाँ पर मार्केट हमारे वो रूल्स रेगुलेशंस को फुलफिल करती तो ही हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अदरवाइज सिंपल सी चीज़ ये याद रखिएगा कि अगर प्राइस आपका डाउन ट्रेंड में है तो आप करोगे उसके अंदर शॉर्ट सेलिंग ही, भले ही कितने भी रेजिस्टेंस यहाँ पर मार्केट ब्रेक करे, आप बाई साइड में नहीं जाओगे। प्राइस को ऊपर निकलने दो, ऊपर जाना है मार्केट को जाने दो। इसका ये मतलब नहीं कि प्राइस फिर ऊपर जा नहीं सकता, वो जाएगा उसको जाने दो, लेकिन हमारा जो डायरेक्शन है वो नॉर्मल डायरेक्शन के साथ ही हम लोग ट्रेड करेंगे। प्राइस अगर ऊपर निकल रहा है हम लोग निकलने देंगे। वापस हम लोग देखेंगे कि प्राइस हमारी रेंज के अंदर री एंटर करे। री एंटर करने के बाद में यहाँ से अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन एक्चुअली हमें लेने होते हैं। एंट्रीज के कंफर्मेशन का मतलब कि कोई भी बेयरिश कैंडल आप उठा लो, उस बेयरिश कैंडल का ब्रेकआउट अगर मार्केट नीचे की दिशा में करती है तो फिर से हम लोग इस वाली रेंज से ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। और जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होंगे, मतलब इस वाले स्विंग के पास के जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होंगे, वहां पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं। और एक ब्रेकआउट, लाइक हम इस वाले ब्रेकआउट को पूरी तरह से कैश करने की कोशिश करते हैं। प्राइस में एक ब्रेकआउट होने से पहले ही अगर हम लोग एंटर कर जाएं, कुछ सिम्टम्स होते हैं, बहुत आसान होता है ये सारी चीज़ें करना। करीब एक या दो वीडियोस हमने अपलोड किए हैं जिसमें हमने ये बताया कि ट्रेड में ब्रेकआउट होने से पहले हम लोग किस तरह से एंटर कर सकते हैं। आप स्क्रॉल करोगे पुराने वीडियोज़ को तो आपको मिल जाएगा, बहुत अच्छी तरह से और सिंप्लीफाई करके हमने बताया है। तो इस कॉन्सेप्ट का भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं ब्रेकआउट होने से पहले किसी ट्रेड को आइडेंटिफाई करने के लिए, उसके ट्रेंड के साथ में अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो बहुत आसान होता है। सिंपल सी चीज़ याद रखिएगा, प्राइस अगर नीचे की दिशा में गिर रहा है तो आप उसके अंदर बाई नहीं करोगे। हाँ, अप साइड की तरफ ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस वापस से आपकी रेंज के अंदर आकर के आपको आपके एंट्रीज के सिग्नल्स देगा, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे और ये वाले सपोर्ट्स इसके ब्रेकआउट आपको लेने हैं। अब देखिए कितनी अच्छी तरह से मार्केट एक डाउन ट्रेंड में है, हाई लगता है, अगेन देखिए यहाँ पर एक लो लगा, फिर से प्राइस ने एक हाई लगाया, यहाँ तक ले सकते हैं, एक ये हाई लगा और फिर से देखिए इसने एक लो लगा दिया, फिर से एक हाई लगा, ये एक लो लगा। यहाँ पर क्या हुआ है, इस जगह पर देखिए मार्केट ने अपने हाई को ब्रेक किया। यहाँ तक आप देखोगे तो मार्केट ने अपने हाईज को ब्रेक नहीं किया, कॉन्टिन्यूअस प्राइस ने अपने लोज को ब्रेक किया है। एंड इस जगह पर आकर के मार्केट ने सबसे पहली बार हाई को ब्रेक किया। अच्छा, देखने में क्या लगेगा ना कि यहाँ से अब मार्केट में भी हो सकता है कि अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दे। जैसे ही मार्केट ने यहाँ पर अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, एक चीज़ होती है जिसको बोलते हैं ट्रैप्ड ब्रेकआउट, जो अभी हमने बताया कि प्राइस आपका रेजिस्टेंस ब्रेक करे आप ट्रेड नहीं मारोगे। प्राइस जैसे ही आपका स्विंग ब्रेक करेगा, जैसे लो लगाते हुए प्राइस ने यहाँ पर अपना एक स्विंग लगाया, अब हो क्या रहा है ना कि प्राइस अपने लोज को ब्रेक करता हुआ चला रहा है। अब लोज ब्रेक होंगे तो हम ट्रेड मार देंगे। जैसे यहाँ पर देखिए क्या हुआ, इसने अपना लो ब्रेक किया, इस जगह पर क्या हुआ कि प्राइस ने अपना लो ब्रेक किया है। इस जगह पर क्या हुआ, मार्केट ने अपना लो ब्रेक किया है। सो लोज ब्रेक होते हुए चले आ रहे हैं, लेकिन इस जगह पर हम देख रहे हैं कि मार्केट ने अपने हाई को ब्रेक किया। जैसे ही हाई ब्रेक हुआ तो माइंड डाइवर्ट होता है कि प्राइस ने तो अपना रेजिस्टेंस ब्रेक किया, अब यहाँ पर क्या हो सकता है। कुछ नहीं करना है, मार्केट आपकी डाउन ट्रेंड में, आप इसको गिरने दो, गिरने दो। अगर इसको ऊपर जाना तो फिर ये चला जाए, और नहीं तो फिर हम इसको डाउन ट्रेंड में ही ट्रेड करेंगे। और फिर सिंपल वे में हम लोग यहाँ से अपने सपोर्ट्स के ब्रेकआउट या फिर स्विंग्स के ब्रेकआउट देखते हैं कि प्राइस जैसे ही हमारा इस ब्लैक वाली कैंडल या फिर सिंपली इस स्विंग के नीचे जैसे निकलेगा हम लोग ट्रेड मारते हैं। उसके बाद में देखिए ये रेजिस्टेंस बना, प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया, हाई को यहाँ से ब्रेक नहीं किया और वापस से प्राइस हमारा हमारी रेंज के अंदर आ गया। कई सारे ट्रेड्स के यहाँ पर एंट्री करने के बहुत सारे मौके बनते हैं। एक तो यहीं पर हम लोग अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, मतलब रेंज के अंदर। सिंपली हम इस स्टॉक की बात नहीं कर रहे हैं, इस चार्ट की, हम लोग यहीं पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और ये वाला जो हमारा सपोर्ट लाइन है, हम इसके ब्रेकआउट होने से पहले ही ट्रेड के अंदर अपनी एंट्री बना सकते हैं। और नहीं तो फिर एक्स्ट्रा कंफर्मेशन चाहिए, आप इस वाले स्विंग के ब्रेक होने के बाद में ट्रेड मारो। कुछ भी नहीं करते हुए सिर्फ आपको बस ऑब्जर्व करते रहना है कहाँ पर वो प्राइस एक्शन या वो स्ट्रक्चर बन रहा है जो कि एक्चुअली हम देखना चाह रहे हैं। कई सारे स्टॉक्स को आपको फाइंड करना हो, मेजर मेजर स्टॉक्स उठा करके अपने पास रख लीजिए, जो हाई बीटा स्टॉक्स हैं वो उठाकर अपने पास रख लीजिए। एक दिन पहले ये सारी एनालिसिस कर लीजिए, ड्राइंग्स अपनी कंप्लीट रखिए और ड्राइंग्स के ऊपर बिलीव कीजिए। ऐसा भी होता है कि 2-4 दिन, 5 दिन, 10 दिन हम लोगों ने ड्राइंग तो की बट वो वर्कआउट नहीं हुआ तो फिर हमने उसको छोड़ दिया, उसको ड्रॉप कर दिया। ऐसा नहीं, एक बार उसको ड्रॉ करके रखिए तो देखिए उसको, जितना ज़्यादा हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स के ऊपर जितना ज़्यादा समय दे पाओगे उतना ही अच्छा होता है। इतना बिलीव करके चलना पड़ेगा कि जिस स्ट्रक्चर्स के थ्रू हम काम कर रहे हैं वो स्ट्रक्चर हमें प्रॉफिट दे सकता है, और उस स्ट्रक्चर के थ्रू अगर हमें लॉस होगा तो हमारे money managment के अकॉर्डिंग लॉस होगा। हम जितना लॉस करना चाह रहे हैं उतना ही लॉस होगा, क्योंकि लॉस की प्रोबेबिलिटी किसी भी तरह के सिस्टम में, किसी भी तरह के ट्रेड में, किसी भी स्टॉक में होती है। अब वॉल्यूम्स इसके अंदर ऐड कर दीजिए, प्राइस नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम्स भी बढ़ रही हैं। प्राइस जैसे ही हमारा साइडवे हुआ, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स भी साइडवे जैसी हो गई, और जैसे ही प्राइसेस के ब्रेकआउट स्टार्ट हुए यहाँ पर वॉल्यूम्स के भी अच्छे अच्छे ब्रेकआउट आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये तो बंच निकला है पूरा वॉल्यूम्स का। ये बहुत माइन्यूट से प्राइस स्ट्रक्चर्स होते हैं और वॉल्यूम्स इसके अंदर आप ऐड कर दो, बहुत ज़्यादा हेल्प आपको इन स्ट्रक्चर्स से मिल जाएगी। थर्ड आता है ब्रेकआउट आइडेंटिफिकेशन। अब यहाँ पर हम लोग अपने सेकेंड रूल्स को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। प्राइस हमारा डाउन ट्रेंड में है, हमें अब इसको अपोजिट ट्रेंड में ट्रेड करना है, अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करना है।
कि प्राइस
तो हम किस तरह से करेंगे, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ब्रेकआउट मारता है तो यहाँ पर हम लोग ये कोशिश करते हैं कि सिंपल से जो स्विंग्स हमारे लग रहे हैं ये स्विंग्स अप साइड की तरफ ब्रेक हो जाएँ। देखिए इसके कई सारे तरीके होते हैं। या तो प्राइस यहाँ से आपका हायर हाइज लगा दे, ये चीज़ आप समझ रहे हो कि प्राइस या तो सिंपल वे में हमारे एक हायर हाई ट्रेंड में चला जाए, इस तरह से हायर हाइज लगाए। दूसरा आपने देखा होगा कई सारे प्रैक्टिशनर्स ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने के लिए फ्लैग पैटर्न का यूज़ करते हैं।
दूसरा।
मतलब एक ब्रेकआउट होने के बाद में प्राइस लोज लगा रहा है, लोज बट मूव्स कम है, और यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर वॉल्यूम्स भी आपको कम ही दिखाई पड़ेंगी, इस तरह की वॉल्यूम्स होती हैं।
और फिर से जैसे प्राइस अपने इस ट्रेंड को अप साइड में ब्रेक करती तब यहाँ पर वॉल्यूम्स ब्रेक होने लगती हैं। ये कॉमन कॉमन से स्ट्रक्चर्स हैं। डेली एक ही सिस्टम के थ्रू जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तो ही ये सारी चीज़ें आपके फोकस में आएंगी, आप इसको आइडेंटिफाई करके ट्रेड कर पाओगे। अदरवाइज सिस्टम्स चेंज करने से फिर कुछ मिलता नहीं। अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करना है, कंफर्मेशंस के लिए वेट करना होगा। इस जगह पर हम लोग कोई भी एक बुलिश सिग्नल का वेट करते हैं। दूसरा प्राइस हम देख रहे हैं कि क्या प्राइस हमारा हायर राइज लगा रहा है, और अगर इसको फेल होना होता है तो ये क्या करेगा, अप साइड की तरफ जाने के बाद में अपने स्विंग्स को ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं करेगा, वो नीचे की दिशा में चला जाएगा और यहाँ से फिर वो गिर जाएगा। अभी इससे पहले वाले सिस्टम आपको बता रहे थे ना, ट्रैप्ड ब्रेकआउट, ये जस्ट ट्रैप होता है, और जब ट्रैप नहीं करना होगा तो यहाँ से फिर प्राइसेस के अंदर वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट होंगे। आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के साथ प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है एंड इस तरह से हम लोग कंफर्मेशंस का वेट करते हैं। कंफर्मेशंस लेने के बाद में फिर हम लोग एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट आइडेंटिफाई करते हैं। इसको भी अभी चार्ट्स के ऊपर समझते हैं। प्राइस एक डाउन ट्रेंड में है, lows highs, lower lows lower highs, lower lows lower high, lower lows lower high. यहाँ पर देखिए अभी तक मार्केट ने हाइज को ब्रेक नहीं किया, मतलब अपने ये जो हाइज हैं इसको प्रोटेक्ट किया हुआ, यहाँ से भी प्रोटेक्शन हुआ है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही प्राइस अप साइड की तरफ निकला इसने सबसे पहला अपना रेजिस्टेंस ब्रेक किया, सबसे पहला रेजिस्टेंस ब्रेक किया एंड इसके बाद में क्या हुआ है, कॉन्टिन्यूअसली प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट स्टार्ट कर दिए। देखिए कैसे कैरेक्टर्स और स्ट्रक्चर्स चेंज हो रहे हैं। चेंज ऑफ कैरेक्टर के बारे में हमने बताया था ना, तो देखिए प्राइस ने हाई लगाया, एक लो लगाया, अब फिर देखिए प्राइस ने अपने यहाँ से रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। बाकायदा इस जगह से हम लोगों को ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर्स मिल रहे थे, बट यहाँ से प्राइस ने क्या किया, अपने कैरेक्टर्स को चेंज किया और इसने रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पर सारे मूव स्टार्ट कर दिए दिखाने। अब यहाँ से भी प्राइस ने क्या किया है, अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। सिंपल सी चीज है ना, अगर इसको ट्रैप करना होता तो ये अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करता, ऊपर से जैसे ही गिरते हुए चला रहा है इतनी दूर से वैसे ही गिर जाता, बट यहाँ से इसने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करना स्टार्ट कर दिया। सो कितने 2 से 3 रेजिस्टेंस हमारे ब्रेक हुए हैं। ये वाला एरिया ले लो, हम लोग इस जोन को ले सकते हैं, यहाँ पर मार्केट ने ब्रेकआउट मार दिया। अब इसके बाद देखिए क्या हुआ है, हमारा ये जो लेवल था इस जोन को ब्रेक करने के बाद में मार्केट ने कैसे कैसे अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है एंड ब्रेकआउट होने के बाद में अभी तक ये नीचे नहीं आई है, ये अप साइड में ही है। फिर से यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन का जोन बन गया। आज हमने bank nifty का चार्ट अपने प्राइवेट ग्रुप में शेयर किया था, एग्जैक्ट रेंज एग्जैक्ट एरिया था, काफी लोगों ने bank nifty के उस चार्ट को ट्रेड किया। सेम कॉन्सेप्ट है, आप स्टॉक के ऊपर भी लगा सकते हो, आप जिस भी सेगमेंट को ट्रेड करना चाहो उसी सेगमेंट में। बस ये स्ट्रक्चर्स याद रखो, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर्स हो रहे हैं, चेंज ऑफ कैरेक्टर्स हो रहे हैं। ये लैंग्वेज SMC की लैंग्वेज हम यूज़ करने लगे, बट इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि प्राइस एक्शन में जितने भी स्ट्रक्चर्स अभी तक हमने आपको बताए हैं, 3 स्ट्रक्चर्स अभी तक बता दिए हैं एग्जाम्पल के साथ, उसको समझो। ज़रूरी नहीं है कि ढेर सारे स्ट्रक्चर्स आपको आने चाहिए, कोई एक के ऊपर आप कमांड बना लो इनफ।
इनफ है। फोर्थ नंबर आता है two highs become sell. Actually two highs become sell है कि इसमें जब प्राइस हमारा higher high higher lows higher high higher lows higher high higher lows लगा रहा होता है, इस केस में एक पीक पर पहुंच जाने के बाद में प्राइजेस के अंदर कुछ हाइज लगने स्टार्ट हो जाते हैं। वो हाइज दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। मेनली हम टू हाइज को कंसिडर करके चल रहे हैं। इसमें प्राइस एक हाई लगा देने के बाद में इसके अंदर कुछ कंसोलिडेशन का फेज बन जाता है, कंसोलिडेशन का एरिया बनता है। इस कंसोलिडेशन के एरिया को देखना मतलब थोड़ा सा बहुत मुश्किल तो नहीं बोलेंगे, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल ये होता है क्योंकि बहुत माइन्यूट वर्क होता है ये। बहुत इत्मीनान के साथ और काफ़ी कंसंट्रेट होकर के आपको एक एक कैंडल के ऊपर बहुत फोकस के साथ बैठना होता है और प्राइस को धीरे धीरे करके एनालाइज करना होगा और एनालाइज करने से ज़्यादा उसको ऑब्जर्व करना होता है। इस तरह से ऑब्जर्वेशंस होती हैं। प्राइस अपने हाइज को ब्रेक कर देगा, यहाँ से ब्रेक कर देगा। इनके जो हाइज है ना ये काफ़ी दूर दूर लगते हैं, बट एक पीक पर पहुंच जाने के बाद यहाँ से हाइज इसके अप साइड की तरफ लगे, लेकिन बहुत छोटे छोटे हाइज लगेंगे, एक या फिर दो। और सबसे लास्ट वाला जो स्विंग होता है कि जैसे ये वाला हमारा कोई स्विंग है, प्राइस हमारा एक लो के बाद में इसने क्या किया ना, एक हाई लगा दिया, फिर से देखिए इसने लो लगाया और एक हाई लगा दिया। यहाँ पर हाइज तो लगे, लेकिन देखिए कितनी कम दूरी के साथ हाइज लग रहे हैं। ब्रेक तो हो रहे हैं, हमें भी ये लगेगा कि प्राइस ब्रेक हो रहा है, लेकिन ये वाले जैसे हाइज हमारे ब्रेक हो रहे थे, अच्छी तरह से प्राइस अपने हाइज को ब्रेक कर रहा था, बट यहाँ पर पहुँचते हुए प्राइस एक कंसोलिडेशन के एरिया में रुक गया और यहाँ से इसके हाइज धीरे धीरे करके कम होना शुरू हो गए। और ये होता है हायर टाइम फ्रेम का अपना जो प्री डिफाइंड लेवल होता है उस एरिया के पास में, जोन के पास पहुंच जाने के बाद में, या फिर आपको जो प्री डिफाइंड एरिया होता है वहां पर पहुंचने के बाद में आपको अक्सर इस तरह के प्राइस एक्शंस देखने को मिलते हैं और बहुत कॉमन से प्राइस एक्शंस होते हैं। होता है ना कि प्राइस हमारा एक रेजिस्टेंस एरिया पर है, अब इस रेजिस्टेंस एरिया से हम लोग शॉर्ट करें या फिर बाई कर लें, किस तरह से पता चलेगा। माइन्यूट सा टेक्निकल वर्क होता है और इसमें वॉल्यूम्स का भी थोड़ा बहुत हम लोग यूज़ करते हैं, जिससे कि ट्रेंड्स को हम और अच्छी तरह से और एक तरह से कंफर्मेशंस के साथ में हम लोग आइडेंटिफाई कर पाए। प्राइसेस के हाइज हैं ये कम होने लगे। सबसे लेटेस्ट जो स्विंग होता है इसको प्राइस जैसे ही ब्रेक करता है हम लोग ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इस हमारा अप में है, यहाँ पर रेजिस्टेंस के पास पहुंचने के बाद में प्राइस ने अपने हाइज के जो कंटिन्यूएशंस हैं उसको कम स्पीड कर दी, उसके जो हाइज हैं बहुत छोटे छोटे लगने लग गए और प्राइस ने अपने लो को ब्रेक कर दिया, यहाँ से अपने लो को ब्रेक कर दिया। जैसे ही प्राइस अपने लो को ब्रेक करेगा ना, आप देखना कि मूव कितने बड़े होते हैं। अगर मन लगाकर इन चारों पैटर्न्स की प्रैक्टिस आपने कर ली तो डेफिनेटली एक स्टेप और आगे निकल जाओगे आप प्राइस एक्शंस में। ज़रूरी नहीं है कि 15, 16, 20, 25 आपको कई सारे पैटर्न्स मालूम हो। एक पैटर्न पकड़ लो, चार बताया ना, चार में से जो पैटर्न आपको सबसे अच्छा सिंपल। अब एक चीज़ और है, ड्राइंग्स में जितना ईजी वे में हम ये ड्रॉ कर दे रहे हैं ना, एक्चुअली मार्केट में जब हम लोग जाते हैं तो इतना ईजी ड्राइंग नहीं मिलती है। ड्राइंग से समझाने के पीछे का पर्पज़ यही है कि बहुत सिंपल वे में बहुत आराम से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है।
अब कैंडल्स पर हम लोग जाएंगे तो उसकी अपनी एक अलग ऑब्जर्वेशंस होती है कि कैंडल्स में कैसे हम लोग हाई मार्क करेंगे। अभी तक हमने जितनी भी मार्किंग्स की उससे आपको समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा। डेली बेसिस पर जो हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं या जो एनालिसिस करते हैं वो आप लोगों के साथ हम शेयर करते हैं, उसको देखिए, समझिए live मार्केट में कैसे चार्ट्स को रीड किया जा रहा है। और सिर्फ ये नहीं है कि चार्ट्स क्लोज हो जाने के बाद में हम आप लोगों के साथ कोई एनालिसिस कर रहे हैं, रनिंग मार्केट में एक एक कैंडल को एनालाइज करते हैं, समझाते हैं, कोशिश करते हैं उसको क्लियर हो। शॉर्ट वीडियो भी आजकल जो हम अपलोड करने की कोशिश कर रहे हैं वो स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट के ऊपर या फिर एक अच्छा प्राइस एक्शन हो उन शॉर्ट वीडियोज़ में। हमने कहा ना, अगर आपका हम 10 सेकेंड भी ले रहे हैं तो कम से कम उसका कुछ आउटपुट निकले, आपको कुछ फ़ायदा हो। सो ये चार पैटर्न्स हैं, मन लगा करके आप इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। वॉल्यूम्स के और प्राइस के हमने जो स्ट्रक्चर्स बताए उसको देखिए। कोई डाउट होता है, कुछ क्वेश्चन आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख दो, उसका रिप्लाई आपको 101% मिल जाएगा। वो यहाँ से देखिए क्या हुआ, मार्केट ने कितने बड़े बड़े हाइज लगाए इस जगह पर, इस जगह पर। फिर से देखिए हाई लगाते हुए प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया, फिर से और फिर से एक हाई लगाया। मतलब ये जितने भी हाइज हमारे लग रहे हैं अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के साथ साथ मार्केट हाइज को ब्रेक कर रही है और ठीक ठाक प्राइस एक्शन यहाँ पर बन रहे हैं। ठीक ठाक से हमारा मतलब है कि प्राइस जब अप ट्रेंड में है तो इसके अंदर प्राइस स्ट्रक्चर्स स्ट्रॉन्ग बनने, अपने रेजिस्टेंस को मार्केट, जैसे ये रेजिस्टेंस एरिया है तो इस रेजिस्टेंस को देखिए मार्केट कितनी अच्छी तरह से ब्रेक कर रही है। सो एक अच्छे मूवमेंट के साथ प्राइस हाइज लगा रही है। बट जैसे ही प्राइस हमारा इस जगह पर पहुंचा, इसने क्या किया, देखिए ये एक हाई लगा था सबसे लास्ट, और इसके बाद में हाइज लगने कितने कम हो गए। एक हाई यहाँ पर लगा और दूसरा हाई जस्ट उसके ऊपर लगा, मतलब हाइज ये कम होते चले जा रहे हैं। और अभी हमने क्या कहा, दो ये हाई होंगे जो कि पास पास होते हैं। कई सारे स्ट्रक्चर्स आप आगे चल करके देखोगे कि हाइज यहाँ पर लग गया, एक यहाँ पर लग गया, और हो सकता है एक तीसरी कैंडल फॉर्म हो, मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाए और एक थर्ड हाई लग जाए। बट उन हाइज की जो कैपेसिटी होती है वो देखने में ही लगता है। टेक्निकली देखा जाए तो प्राइस अपने हाइज को बहुत कम प्राइस के साथ ब्रेक करेगा, मतलब 0.5 या 0.10% से प्राइस अपने हाइज को ब्रेक करेगा, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है। हमें ये देखना है कि प्राइस जिस जगह से रेंज बाउंड हुआ, जहां पर इसके हाइज कम होने लग गए हैं, वहां से इसके जो स्विंग्स होते हैं ये कितनी अच्छी तरह से मार्केट इनको प्रोटेक्ट। अगर इनको ऊपर निकलना है तो निकल जाए, बट प्राइस का यहाँ से ब्रेकआउट नहीं होना चाहिए। नहीं, अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ से सिंपल वे में हम लोग एक कंफर्मेशन लेते हैं अपने ट्रेड एग्जीक्यूशन की, एंड यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर। इस केस में हमारा जो स्टॉप लॉस होता है जस्ट सेकेंड वाला हमारा जो हाई होगा यहीं पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखते हैं और नीचे के स्विंग के पास हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। उसके बाद से देखिए ये दो जो हाई लगे हुए हैं, इसके बाद में प्राइस ने अपने स्विंग को ब्रेक किया, ब्रेकआउट, रिट्रेसमेंट, और फिर से देखिए प्राइस अभी तक हमारा नीचे की दिशा में ही ट्रेड कर रहा है। इस तरह से प्राइस का मूव अभी तक डाउन ट्रेंड में ही है। ऐसा नहीं है कि ये कोई मैजिक है या जस्ट एक दिन या दो दिन के प्रैक्टिस में आपको बहुत कुछ आ जाएगा। जिस सिस्टम को आप यूज़ कर रहे हो उसमें इन्हें लगाने की कोशिश करो, कैसे आपका सिस्टम और मजबूत हो जाएगा। एक एक सिस्टम की जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करो, खूब इनकी प्रैक्टिस करो, आपको ये समझ में आ जाएंगे। ये प्राइस एक्शन है। यहाँ पर सिंपल वे में हम लोग क्या करते हैं, कोई इंडिकेटर वगैरह तो है नहीं, या अंधाधुंध अपनी एक एक हज़ार क्वान्टिटी bank nifty में तो मार नहीं रहे <laughs> जैसा अभी चल रहा है आजकल। एक चैनल है, उन्होंने 1000 क्वान्टिटी मार दी थी, तो बोल रहे थे कि मालदीव्स का पूरा अपना जितना एक्सपेंस है वो सब कवर हो गया, तो काफ़ी ट्रोल किए जा रहे हैं। फिलहाल ये तो सब चलता रहता है कि हम लोग bank nifty में 1000 1000 1500 2000 क्वान्टिटी मार दें। बहुत सीधा सरल, अपना कम पैसा है अपने पास, तो कम पैसे के हिसाब से जितना हो सकेगा, नॉलेज ज़्यादा होनी चाहिए, पैसा भले कम है वो आगे चल करके बढ़ जाएगा। मार्केट में देखिए टिक वही पाएगा जिसके पास नॉलेज है। पैसे वाले तो पता नहीं यहाँ पर कितने आए और चले गए। नॉलेज है, कम पैसे वाले भी आपको बना ले जाओगे, आप पैसा बना ले जाओगे, लेकिन एक प्रोफेशनल वे में आओ। रातों रात यहाँ पर कुछ नहीं होगा। वो मालदीव्स के सपने दिखा रहा है, कोई कोई अपना मर्सिडीज़ और ऑडी को प्रमोट कर रहा है, तो आप चमकदार चीज़ों को देख करके आप इंप्रेस हो गए, फिर नहीं अब तो वही करना है। एक्चुअली वहाँ पर कुछ नहीं है। एक प्रोसेस में आना ना, उसका अपना समय है, आपको ऑप्शंस करना, आपको फ्यूचर करना, उसका अपना समय है। अभी हमारी हिम्मत, मन होता है कभी कभी मार दें, लेकिन थोड़ी थोड़ी हिम्मत हमारी कमज़ोर पड़ जाती है कि नहीं अभी अभी थोड़ा सा और रुक जाते हैं, उसके बाद में स्टार्ट करेंगे। अभी अंदर से ये एहसास होता है। ये चीज़ हम आपसे क्यों डिस्कस कर रहे हैं कि इतनी प्रैक्टिस के बावजूद भी हमें डर लगता है, लेकिन कई लोगों को हम देखते हैं कि नए नए मार्केट में आओ और बस रेडी रेडी टू जंप, और bank nifty, nifty, option, crude oil सब कुछ हो गया ख़त्म। अब एक बुक खरीदने के पैसे उनके पास नहीं बचे। एक प्रोफेशनल वे में आओ, प्राइस एक्शन को समझो पहले, एक एक कैंडल को रीड करो, वॉल्यूम्स को पढ़ना सीखो। इसके बाद में फिर आपको खुद नहीं पता चलेगा कि आप कब bank nifty करने लग गए या कब आप बड़ी क्वांटिटी के साथ काम करने लगे। मार्केट से पैसा लो और मार्केट से लिए गए पैसे पर रिस्क लो, आपको डर नहीं लगेगा। Thanks, good bye and I hope कि जो भी चीज़ अभी तक हमने आपको बताई पूरी अच्छी तरह से क्लियर हुई होगी, और अगर नहीं हो पाए तो मेरा ही कहीं ना कहीं वो फॉल्ट है, तो अगले वीडियो में उसको और भी सुधारने की कोशिश करेंगे। अदरवाइज आपका अगर कुछ क्वेश्चन है या कुछ सजेशन भी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, पूरी तरह से हम उसका रिप्लाई करेंगे एंड उसको accept. Thanks and we will meet again.